अपरात का ग्राफ लगतार बढ़ता जा रहा है वही शहर के गटगर ठाना शेत्र करूला में रहने वाली एक गरवती महिला ने अपनी चचेरी सास और उसके बेटे पर पारिवारिक विवात के चलते मारपीट करने का आरोप लगाया है अपरात का ग्राफ लगतार बढ़ता जा रहा है शहर के गटगर ठाना शेत्र करूला में रहने वाली एक गरवती महिला ने अपनी चचेरी सास और उसके बेटे पर पारिवारिक विवात के चलते मारपीट करने का आरोप लगाया है पीडित महिला नाजिया का कहना है कि वो गरवती है और ऐसे में उसके बेटे में लादगूसे मारे गए हैं उसके बच्चे की भी जान लेने की कोशिश की गई पीडित महिला ने कटगरथा ने पहुचकर अपने साथ हुई घटना के जानकारी पुलिस को दी है वहीं अपनी चचेरी सास फातिमा और उसके बेटे के खिलाफ वो पुलिस से शिकायत करते हुए कारवाई की मांग की है कितने लोग थे आपको मारा पांच जने या दो जने अल्टा मश्टा और उसकी मम्मी थी और हमें दो तीन गाना आपके तो आपकी फैमिली से ही है वो परिबार सी है आपके चचेर सास के हैं तो एक गर में रहते हैं कि तो कहां लग आपको कुछ को पिशा था ने में खर कर दी शिकायत कर दी еще जब चान्स लगे कुलिस ने पीड़े तमहिला को उपचार और मेडिकल के लिए जिलस पताल भीज दिया है